Hello there, uh, good evening guys and girls, am I audible and visible? चलो देख लेते हैं क्या मेरी आवाज, मेरी आवाज, मेरी एक मधुर सी एकदम जबरदस्त आग लगा देने वाली एकदम एकदम प्यारी वाली आवाज आ रही है क्या आप लोग को? अब आएगी। देखो वीडियो लोग, am I audible and visible guys and girls? देख रहा हूँ ना मैं, मैं भी देख रहा हूँ ना, मैं ऐसे तो नहीं है कि मैं सिर्फ आप लोगों को बोल रहा हूँ कि आप ही बताओ, मैं थोड़ा सा इंडिपेंडेंट भी हूँ, मैं खुद भी देखता हूँ कुछ चीज़ें, है ना। आ रहा है ऐड, आ रहा है ना यार, रुको ना यार, तुम लोग रुकते ही नहीं हो यार, तुम लोग कैसे है यार, कोई सुनता ही नहीं है यार मेरी, इस क्लास में कोई सुनता ही नहीं है। हाँ आ रही है आवाज़, देखो खुद से देखा मैंने, तुम लोग ने तो बताया नहीं मेरे को। तो नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल दोस्तों, भाइयों, बहनों, देवियों, सज्जनों, मेरा नाम है C Adarsh Joshi and I am chartered accountant by profession and a professor by passion. And guys we are here today, और आज हम देखने वाले हैं रिलेशन बिटवीन Partners, कैसे रिलेशंस होते हैं Partners के बीच में इन एलएलपी, मतलब कि कैसे काम होता है, कैसे सब चीज़ें मैनेज होती है, एग्रीमेंट कैसा होता है, सब सारी चीज़ें आज हम यहाँ पर इस क्लास के अंदर देखने वाले हैं। मैं तहे दिल से स्वागत करना चाहता हूँ uh, रिया, विशाल, दिया, विशाल, अरे <laughs> अल्लाह ये क्या था, रिया विशाल दिया विशाल, अरे जोरदार <laughs> तेजस्वी बालक, तेजस्वी, तस्मिया, फिर और कौन है, अरे कितनी बार आओगे विशाल भाई, कितनी बार, फिर प्रियांशी, हर्ष, साक्षी, दूसरी वाली रिया, उदीपन, जयप्रकाश, प्राप्ति, नेहा, स्नेहा, आज कुछ अलग ही चल रहा है चैट में, नेहा, स्नेहा, आंचल, श्रुति और नेहा, वापस एक और नेहा, कितने नेहा है भाई जिंदगी में, पल्लवी, संजीत मेरे भाई कैसे हो, नीरज, बहुत अपना आप लोग का अलग ही चैट चिट चैट चल रहा है, ऐसा मेरे को फील हो रहा है, तुम लोग को ऐसे लाइफ में कोई लेना देना नहीं है, बोले चल चिट चैट कर लेते हैं। सी आदर्श, सी आदर्श करने के लिए धन्यवाद। आरशी कैसे बेटा, मिलन, सभी लोग जबरदस्त। मिलन भाई बोल रहे हैं सर मैं बच गया। दीप हेलो, चलो बहुत बहुत स्वागत है आप सभी लोगों का क्लास में भाई। अभी तक अगर आप लोगों ने हमारा मिशन सक्सेस बैच ज्वाइन नहीं किया तो भाई क्या, नहीं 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 क्या, अरे कब करोगे भाई, कब करोगे, कब करोगे प्राप्ति मैडम, कब करोगे? जल्दी से हमारा मिशन सक्सेस बैच ज्वाइन कर लो बेटा। अब मैंने रिवीजन स्टार्ट कर दी है चैप्टर नंबर टू की, बहुत जबरदस्त जा रहा है बैच, जरूर आप ज्वाइन करना। मेरे बारे में आप सभी को पता है, मैं chartered accountant by profession and professor by passion, and all because of you I am a number eight educator on CA Foundation list. So that is a actually a very big achievement and that is uh, whole credit goes to you guys. Thank you very much for that love and support.
Do join my Telegram channel, link is right in the description of this video. Plus अगर आपको लेना है तो उसमें आपको live classes, weekly test, structured courses, unlimited access आपको ये सब मिलता है। अगर आप आइकॉनिक लेते हो तो प्लस के अलावा आपको personalise guidance, study planner, study material, expert guidelines और टेस्ट एनालिसिस भी करके मिलते हैं। प्लस में you have option of 3, 6, 12, 24 month, उसमें CA Adarsh will give you maximum possible discount. Iconic में you have option of 6, 12, 24 month और यहाँ पर भी CA Adarsh is going to give you maximum possible discount. और तो और बेटा अब आपके पास एक सबसे बड़ा रीजन है प्लस में आने का, because we are about to start from twenty first of October, we are about to start RTP, MTP और PYQ classes, जिसमें कि पूरे के पूरे लॉ के PYQs मैं कवर करवाने वाला हूं आपको ट्वेंटी फर्स्ट अक्टूबर ऑनवर्ड्स। बहुत जबरदस्त बैच रहेगी ये, मस्ट मस्ट do वाली बैच है। ये बैच अगर आप मिस कर रहे हो ना, आप अपनी जिंदगी के साथ खेल रहे हो भाई। ये बैच अगर आप मिस कर रहे हो ना, सच में बता रहा हूं, कुछ ना कुछ आप झोल जब कर रहे हो, इस बैच को मिस मत करना। Exclusively on Plus, don't forget the referral code CA Adarsh. LLP के बारे में बेटा बहुत सारी चीजें देख ली, कितने सेक्शंस होते हैं, 81 सेक्शन, 4 स्केड्यूल्स। फर्स्ट में राइट्स एंड ड्यूटीज होती है, सेकंड, थर्ड, फोर्थ में कन्वर्जन है, PF to LLP, private company to LLP और unlisted public company to LLP. MCA और आरओसी को सेंट्रल गवर्नमेंट ने ये एलएलपी के सारे काम दिए हुए हैं और Partnership Act इस पर अप्लाई नहीं होता। What is LLP? It's an alternative corporate business vehicle, allows flexibility of partnership and limited liability like a company. It's a new form of business organization where limit liability of the partners is limited. Liability of LLP is unlimited but liability of partners of LLP is limited. Body corporate मतलब a company and LLP incorporated India, LLP incorporated outside India and a company incorporated outside India but does not include corporation, sole cooperative society और any other body corporate. फिर हमने देखा था अब ये सारे डेजिग्नेशन डेजिग्नेटेड पार्टनर द्वारा देख लेना, as per section 2 clause sub section 1 clause J, it is designated partner means any partner as given in section 7. Section 7 बोलता है that every LLP should have two individual और uh, two individual will be designated partners and one of them should be uh, resident in India. If an LLP is having body corporate और partners का mix है या only body corporate, तो आपको nominees लेकर आने पड़ेंगे of your body corporates. इसके बाद मैंने आपको बताया था फॉरेन, फिर क्या था, एंटिटी बताया, फाइनेंशियल ईयर के बारे में बताया। 30 सितंबर के बाद अगर आप फाउंड हो रहे हैं तो एक साल एडिशनल आपको मिलता है कवर करने के लिए। फॉरेन एलएलपी मतलब LLP incorporate outside India having place of business in India, LLP, LLP agreement, partner, partner बोले तो partner as per 21D, partner बोले तो एनी इंडिविजुअल और body corporate can be a partner. अगर इंडिविजुअल अनसाउंड माइंड का है, अनडिस्चार्ज इंसॉल्वेंट है, apply to be adjudicated insolvent है, तो आप पार्टनर नहीं बन सकते। मिनिमम आपके पास दो पार्टनर होने चाहिए और अगर आपके partner minimum number of partners दो से नीचे जाते हैं तो और 6 मंथ्स हो गए और आपने अगर बिजनेस कंटिन्यू कर लिया तो भाई साहब बहुत बड़ा पाप मिलेगा आपको, मतलब कि आपकी लाइबिलिटी पर्सनल हो जाएगी, you will be personally liable for all the obligations of the LLP. तो मिनिमम दो पार्टनर्स आपको रखने ही है at all given point of time. Sir maximum का क्या लिमिट है? Maximum there is no limit, unlimited number of partners आप इसमें रख सकते हैं। डेजिग्नेटेड पार्टनर बता दिया। रेसिडेंट इंडिया के लिए आप 182 डेज देखेंगे।
ये सारे कैरेक्टरिस्टिक्स और फीचर्स है, आपको मैंने सारे पढ़ा दिए है। बॉडी कॉर्पोरेट है, परपेचुअल सेक्शन है, सेपरेट लीगल एंटिटी, mutual agency नहीं है, एलएलपी एग्रीमेंट आपको बनाना होता है, एएलपी है, कॉमन सील ऑप्शनल है, लिमिटेड लाइबिलिटी रहेगी किसकी, मेंबर्स की, up to the amount agreed. Management of business deed से होगा, maximum minimum number of members two and unlimited, business profit के लिए होगा, इन्वेस्टिगेशन सीजी करा सकता है, कॉम्प्रोमाइज अरेंजमेंट भी हो सकता है as per rules, and conversion भी हो सकता है as per rules. E filing document करना होगा W W W dot M C dot G O V dot in से। फॉरेन एलएलपी के बारे में भी रूल्स हम सेंट्रल गवर्नमेंट बना सकती है। इसके बाद हमने बताया था इनकॉर्पोरेशन का प्रोसेस बड़ा सिंपल है, आपको अपना नाम चेक करना है, नाम चेक करने के बाद आप उसको रिजर्व कर सकते हो, आर यू एन फॉर्म भरेंगे, तीन महीने के लिए नाम रिजर्व होगा। विद इन that three months आपके लिए मैं एक, एक काम करता हूँ, आपके लेवल में बताता हूँ, ई फॉर्म नंबर वन भरना है, ई फॉर्म नंबर वन में नाम रिजर्व होगा, थ्री मंथ्स के लिए रिजर्व रहेगा। विद इन थ्री मंथ्स आपको ई फॉर्म नंबर टू, यानी हमारे केस में फिलिप, आपके केस में ई फॉर्म नंबर टू आपको फिलअप करना होगा। ई फॉर्म नंबर टू में दो चीज़ें हैं, इनकॉर्पोरेशन डॉक्यूमेंट और स्टेटमेंट। इनकॉर्पोरेशन डॉक्यूमेंट में आप बताते हो कि सर आपका कंपनी एलएलपी का नाम क्या है, एड्रेस क्या है, प्रपोज बिजनेस क्या है, name and address of partners, name and address of designated partners and other information. Statement कौन देता है, तो भाई जो डेजिग्नेटेड Partners है वो, और उनके साथ साथ जो एक्सपर्ट्स है C A C S C W L L B, ये लोग स्टेटमेंट देते हैं they have complied with all the requirements of this act. ये दोनों चीजें जाती है ई फॉर्म नंबर टू में, और ई फॉर्म नंबर टू भरने के विद इन फोर्टीन डेज आपका इनकॉर्पोरेशन डॉक्यूमेंट रजिस्टर हो जाता है और आपको सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन मिल जाता है, और उस दिन ऑनवर्ड्स आप एक कॉन्ग्रेचुलेशन, आप एक एलएलपी बन जाते हो। अगर आपने कोई गलत इन्फॉर्मेशन दी है तो आपको भाई साहब पेनल्टी क्या लगेगी, up to two years, ten thousand to five lakh. Incorporation के बाद अगर आपका सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन जो आपको मिलेगा ना वो विद इन फोर्टीन डेज वाला, वो certificate will be the sufficient evidence that आपने सारे के सारे लॉ फॉलो किए है। एक और बात मैं आपको बता दूं, ये सर्टिफिकेट रजिस्टर अपनी साइन और ऑफिशियल स्टैम्प के साथ देगा and it will be a conclusive evidence that the LLP has been incorporated. LLP को एक रजिस्टर्ड ऑफिस रखना पड़ेगा जहां पर सारे के सारे कम्युनिकेशन हम उनसे कर सकते हैं, यानी कि आरओसी को अगर LLP director designated partner sorry partner और डेजिग्नेटेड पार्टनर से अगर बात करनी है उस एड्रेस पे, या वो कोई और, और एड्रेस देना चाहे तो उस एड्रेस पे हम कम्युनिकेट करेंगे। अगर आप उसमें चेंज कर रहे हो तो चेंज भी आपको इंटीमेट करना होगा टू the ROC, ताकि हम आपसे कम्युनिकेट रेगुलरली कर पाए। कोई घपला आपने किया तो टू थाउजेंड से ट्वेंटी फाइव थाउजेंड का फाइन डेजिग्नेटेड Partners पे लग सकता है। नेम आपको मैंने कहा आपको अपने नाम के आगे एलएलपी या Limited Liability Partnership लगाना होगा। आपका नेम अनडिजायरेबल नहीं होना चाहिए या आइडेंटिकल नहीं होना चाहिए too nearly resembling to any other company, LLP, firm और बॉडी कॉर्पोरेट। अगर आप <clears throat> अगर आप अप्लाई करते हो इन ई फॉर्म नंबर वन तो हो सकता है दो केसेस में आप अप्लाई करेंगे, एक तो आप नया एलएलपी बना रहे हो या आप अपने एग्जिस्टिंग एलएलपी का नाम चेंज कर रहे हो। दोनों ही केस में आपको ई फॉर्म नंबर वन भरना है अलॉन्ग विद फीस। और ये ई फॉर्म नंबर वन मिलने के बाद अगर हमको लगा कि आपका नाम अनडिजायरेबल नहीं है या it is not resembling too much to any existing name और ट्रेडमार्क, तो हम आपको थ्री मंथ्स के लिए आपका नाम रिजर्व कर देंगे। अगर आप अपना नाम चेंज करना चाहते हो अगर आप खुद से चेंज करना चाहते हो या हो सकता है आपका नाम अनडिजायरेबल हो गया या आपका नाम किसी और के ट्रेडमार्क और बिजनेस से मैच कर गया, तो सेंट्रल गवर्नमेंट आपको ऑर्डर देगी कि भाई तीन महीने के अंदर अपना नाम बदल दो और ये विद इन थ्री मंथ्स आपको फिर से ई फॉर्म नंबर वन, ई फॉर्म नंबर टू भर के अपना नाम चेंज करना होगा और नया सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन आपको मिल जाएगा। अगर आपने सेंट्रल गवर्नमेंट की बात नहीं मानी तो एलएलपी को दस हज़ार से पाँच लाख की फाइन मिलेगी, डेजिग्नेटेड पार्टनर को भी एक दस हज़ार से एक लाख का फाइन लग सकता है। ये थे सारे स्टेप्स। अगर आपका एक बार एलएलपी इनकॉर्पोरेट हो जाता है देन उसके थर्टी डेज के अंदर आपको ई फॉर्म नंबर थ्री में अपना एलएलपी एग्रीमेंट आरओसी के साथ शेयर करना पड़ता है। यहां तक का इंफॉर्मेशन आपके पास है। दस मिनट लगे लेकिन अभी तक की स्टोरी आपको सारी समझ में आ गई है ना। अब मैं आगे चलूं, आज का पढ़ाई स्टार्ट करें हम लोग। आपका मन है, मूड है, मूड मूड है क्या? मूड मूड है ना? तो चलो आज की हम पढ़ाई स्टार्ट कर देते हैं। Partners and their relations. Sir section number 22 में मैं लेकर आता हूं आपको, ठीक है। On the incorporation of an LLP, the person who subscribe their name to the incorporation document shall be its partners. एकदम सिंपल है, जैसे सब्सक्राइबर टू द मेमोरेंडम को आप मेंबर्स बोलते हो, उसी तरह subscriber to the incorporation document, incorporation document बोलते हो, इनका एमओए हो गया सॉर्ट ऑफ। तो जिस प्रकार सब्सक्राइबर ऑफ मेमोरेंडम को आप मेंबर बोलते हो, उसी तरह इनकॉर्पोरेशन डॉक्यूमेंट को सब्सक्राइब करने वाले लोगों को आप पार्टनर कहलाते हो। लेकिन एक एडिशनल बात इसमें है, any other person may become a partner of an LLP by and in accordance with LLP agreement. बोले आप जब तीस दिन के अंदर वो एलएलपी एग्रीमेंट दे रहे हो ना, उसमें आप कुछ नए लोगों को भी अपना पार्टनर बता सकते हो। यानी आपके पास दो तरीके हैं पार्टनर बनाने के, एक at the time of incorporation, incorporation document में आप उन लोग का नाम दे दो, they will be called as partners, या बाद में एलएलपी एग्रीमेंट में उनका नाम ऐड कर दो, they will be called as partners. तो पार्टनर्स बनने के लिए दोनों रास्ते आपके पास ओपन है। Now what will be the relationship between the partners? अब यहां पे सेक्शन नंबर 23 थोड़ा है ना, थोड़ा सा सेक्शन नंबर 23 एकदम खतरनाक हो जाता है। अब यहां से आपका 100% फोकस की मैं डिमांड करता हूं, I demand 100% focus henceforth. Save as otherwise provided by this act, the mutual rights and duties of the partners of an LLP and the mutual rights and duties of the LLP and its partners shall be governed by the LLP agreement between the partners or between the LLP and its partners. क्या बोला है? बोला है सर कि अगर इस एक्ट में कुछ और लिखा है तो आप उसको फॉलो करो, save as otherwise provided by this act. अगर इस एक्ट में कोई और चीज लिखी है तो आप उसको फॉलो करो, लेकिन अगर ये एक्ट साइलेंट है तो म्यूचुअल राइट्स एंड ड्यूटीज जो होंगे पार्टनर्स के वो कैसे डिसाइड होंगे?
एलएलपी एग्रीमेंट से। तो mutual rights and duties of partners of the LLP and mutual rights and duties of LLP and its partners, ये दोनों चीजें एलएलपी एग्रीमेंट से डिसाइड होंगे। तो आपस में पार्टनर्स का रिलेशन क्या होगा और इन पार्टनर्स का एलएलपी के साथ रिलेशन क्या होगा, ये सारे के सारे रिलेशंस आपके एलएलपी एग्रीमेंट पे डिपेंड करते हैं, save as otherwise provided by this act. मैंने कहा ठीक है। The second point, the LLP agreement and any changes if any <clears throat> made therein shall be filed with the registrar in such form, form number है e form number 3, manner and accompanied by such fees as may be prescribed. ये एलएलपी एग्रीमेंट आपको e form number 3 within 30 days of incorporation, within 30 days of incorporation आपको ये ई फॉर्म नंबर 3 में आपको ये भर के देना पड़ता है। एन एग्रीमेंट इन राइटिंग, ध्यान से देखना, an agreement in writing made before the incorporation of the LLP between the persons who subscribe their name to the incorporation document may impose obligation on the LLP provided such agreement is ratified by all the partners after the incorporation of LLP. क्या बोला है? Agreement in writing made before incorporation of LLP between persons who subscribe their name to the incorporation document may impose obligation on the LLP provided such agreement is ratified by all the partners after incorporation of LLP. इसके लिए मुझे आपको कुछ एग्जाम्पल्स देने पड़ेंगे, ठीक है बेटा? इधर ध्यान दे रहे हैं ना आप, बिल्कुल चैटिंग टाइम पास नहीं चाहिए अपने को इस क्लास में आज। जितना टाइम पास करोगे मैं करूंगा, और कोई टाइम पास नहीं करेगा। Only I will do time pass. I have a right to do time pass in this class. I will use that right. ठीक है। और अगर आप लोगों ने राइटिंग प्रैक्टिस वाले Session नहीं देखे तो जाकर जरूर देख लेना, बहुत अच्छे से राइटिंग प्रैक्टिस करवाया मैंने। जितने भी सवाल आपके थे वो सब खत्म हो गए सर, क्वेश्चन कैसे लिखने का वगैरह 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 सब खत्म। चलो जरा ध्यान से इधर देखना जरा बेटा। आ, सबसे पहले let us take example of Tejasvi, Prapti, Vandana, Vishal, and Sneha. On 1st of January 2021, these guys entered into an agreement to do business together as a partner. ठीक है, ध्यान से देखना, नजर हटी दुर्घटना घटी। ना अच्छे से ये लोग अपना बिजनेस कर रहे थे और, अ, कुछ महीने के बाद, for example let us take an example of, uh, fifteenth of September 2021, all of them decided कि यार अपना बिजनेस बड़ा अच्छा चल रहा है, लेकिन इसमें लाइबिलिटी क्योंकि अनलिमिटेड होती है, let's do one thing, let's incorporate an LLP. वो चाहे आप कन्वर्जन से आ रहे हो या किसी भी रास्ते से आ रहे हो, you want to incorporate an LLP. तो all of them decided to incorporate an LLP with the name of I Spice LLP, है ना। ये इनकॉर्पोरेट हो गया, इसको सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन मिल गया। से फॉर एग्जाम्पल, अ, 14 डेज का टाइम होता है ना, 15 तारीख को इन्होंने फॉर्म भरा। से फॉर एग्जाम्पल इनको, अ, twenty first of September 2021 को ही इनको सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन मिल गया। Now all of them held a meeting, इन लोगों ने एक मीटिंग लिया, ठीक है, और मीटिंग में इन लोगों ने डिसाइड किया कि यार देखो 21 सितंबर को हमारा इनकॉर्पोरेशन हो गया है, अब यहां से हमारे पास 30 डेज का टाइम है, यहां से हमारे पास 30 डेज का टाइम है, हमको ई फॉर्म नंबर 3 सबमिट करके देना पड़ेगा। यानी कि ई फॉर्म नंबर 3 सबमिट करना है, यानी क्या करना पड़ेगा आपको, एलएलपी एग्रीमेंट देना पड़ेगा, करेक्ट। तो इन्होंने सोचा कि यार क्यों हम जबरदस्ती मेहनत कर रहे हैं, नया एग्रीमेंट बना रहे हैं, एक काम करते हैं ना, जिस एग्रीमेंट से हम अभी तक बिजनेस करते आए हैं, काम करने के तरीके में तो कोई चेंज नहीं हुआ, नंबर ऑफ Partners भी वही है, काम भी वही है, क्लाइंट भी वही है, बिजनेस भी वही है, मशीन भी वही है, फैक्ट्री भी वही है, ऑफिस भी वही है, एम्प्लॉयज भी वही, सब कुछ सेम है। क्या करते हैं ना, इसी एग्रीमेंट को, इसी एग्रीमेंट को एलएलपी एग्रीमेंट बता देते हैं।
इसी एग्रीमेंट को एलएलपी एग्रीमेंट बता देते हैं। लेकिन एक पंगा हो गया सर, आप लोग को लॉजिकल लग रहा होगा, लेकिन मैं आपको एक पंगा बताता हूं। जैसे ही 21 सितंबर 2021 को आपको सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन मिला, iSpice Limited became a separate legal entity. iSpice Limited became a separate legal entity. यानी भाई आप पैदा हुए हो 21 सितंबर को और आपके ऊपर लायबिलिटी शुरू हो गई है 1 जनवरी को। बहुत नाइंसाफी है। मतलब ये एक बात बताओ, आपके पैदा होने से पहले ही आप कैसे कॉन्ट्रैक्ट कर रहे हो यार? पैदा होने से पहले ही आप कॉन्ट्रैक्ट, आप पैदा हुए हो 21 सितंबर 2021 को और आप बोल रहे हो कि 1 जनवरी को हुआ हुआ एग्रीमेंट हमारे लिए वैलिड होगा, एलएलपी के ऊपर वैलिड होगा। एलएलपी बोलेगा अबे मैं था ही नहीं तब, सस्ता नशा करना बंद कर दो। लेकिन लॉ कहता है कि यार ये तो बहुत बहुत ही ज्यादा यूजुअल वे है। 99% ऑफ द टाइम पहले लोग एग्रीमेंट बनाते हैं, सब कुछ सेट करते हैं, डिसाइड करते हैं, और जब सब कुछ डिसाइड हो जाता है और सब लोग उससे सहमत होते हैं, उसके बाद लोग एलएलपी ओपन करते हैं। So majority of the times this is the natural way of things. पहले लोग एग्रीमेंट करेंगे, थोड़ा काम करके देखेंगे, and if it turns profitable then they will incorporate a company और एन एलएलपी और a partnership firm, and then they will continue the business. But ये सेपरेट लीगल एंटिटी का कंसेप्ट बीच में आ रहा था। तो ये सेपरेट लीगल एंटिटी का कंसेप्ट आपको परेशान ना करे, इसीलिए सेक्शन नंबर 23 के अंदर एक सब सेक्शन 3 डाल दिया। उन्होंने कहा कि अगर कोई एग्रीमेंट है, मैं पढ़ रहा हूं, आप ध्यान से देखना, an agreement in writing made before the incorporation of LLP between the persons who subscribe their name to the incorporation document may impose obligations on the LLP provided such agreement is ratified by all the partners after incorporation of LLP. अब यहां पे क्या हुआ, एग्रीमेंट था ओल्ड, लेकिन आपने मीटिंग ली आफ्टर इनकॉर्पोरेशन। से फॉर एग्जांपल आपने मीटिंग ली 1 अक्टूबर 2021 को, और 1 अक्टूबर की मीटिंग में आप लोगों ने रेटिफाई किया विद यूनानिमस रिजोल्यूशन, है ना, रेटिफाई किया with unanimous voting that this agreement, old agreement, will be valid and enforceable. तो लॉ ने क्योंकि आपको ये अलाउ कर दिया है, अब आप सेपरेट लीगल एंटिटी का कंसेप्ट आपके बीच में नहीं आएगा। Old agreements will be held liable only if it is ratified by all the members. Now say for example Sneha is not happy with the old agreement और स्नेहा ने यहां पर मना कर दिया। अगर स्नेहा ने मना कर दिया तो यूनानिमस रिजोल्यूशन होगा क्या? नहीं होगा। मतलब one partner is disagreeing to the same. Can you make this old agreement liable to, uh, like, can you make this LLP liable for this old agreement? The answer will be no. LLP will not be bound, bound by this old agreement because not all the members have ratified the same. You are, you need in uh, by all the members. देखो यहाँ पे लिखा है हर एक मेंबर यूनानिमस रिजोल्यूशन से उसको पास करना होगा, रेटिफाई करना होगा, तभी जाके वो वैलिड होगी। एक भी पलटा, एक भी पलटा तो वो ओल्ड एग्रीमेंट गया, आपको यहाँ पे न्यू एग्रीमेंट बनाकर 30 डेज के अंदर आरओसी को बताना पड़ेगा। क्या ये बात समझी? अगर एक भी बंदा पलटा तो आपको यहाँ पे नया एग्रीमेंट बना के आरओसी को भेजना पड़ेगा। अंडरस्टूड? करेक्ट? तो this is how, this is how this works. Section 23 बड़ा सिंपल है। वो क्या बोलता है देखो, subject to anything given in the act, mutual rights and duties between partners and mutual rights and duties between partner and LLP will be decided by the LLP agreement. ठीक है, और LLP agreement आपको within 30 days of incorporation of company आपको ये LLP agreement E form number 3 में आपको ROC को बताना पड़ता है। और एक और बात, अगर आप अपने पुराने एग्रीमेंट को जो आपने LLP बनने से पहले आपने आप, अपने आप में किए थे, आपस में किए थे, उस एग्रीमेंट को अगर आप वैलिड रखना चाहते हो तो LLP बनने के बाद यूनानिमस रिजोल्यूशन से उस एग्रीमेंट को रेटिफाई कर दो। बोल दो ई फॉर्म नंबर 3 में कि हमारा ओल्ड एग्रीमेंट ही जो हम आपको अभी अटैच करके दे रहे हैं यही हमारे बीच का वैलिड एग्रीमेंट होने वाला है। Then that is also allowed. Separate legal entity का कंसेप्ट आपको नहीं रोकेगा। In spite of that agreement being made before the birth of the LLP, it will still be applicable on the LLP. Now, in the absence of any agreement as to any matter, what will happen, sir? If the, there is an LLP, there are partners, but there is no agreement between the partners. Partner ने actually कोई agreement नहीं किया है, then how will their mutual rights and duties of the partners will be uh, decided? In such cases, the duties and mutual rights of the partners of the LLP and between the LLP and the partners and among the L L, uh, partners shall be determined by the provisions relating to that matter as set forth in first schedule.
as set forth in first schedule. मैंने आप लोगों को शायद बताया है, फिर से मैं आपको बता देता हूं, M C A dot G O V dot in. ये देखो, ये एल एल पी एक्ट है। एल एल पी एक्ट में कुछ सेक्शंस बने हुए हैं। ये है पार्ट वन प्रिलिमिनरी, ठीक है। ये यहां से शुरू होता है, देखो चैप्टर टू, चैप्टर थ्री इनकॉर्पोरेशन, ठीक है, देखते रहो, हाँ, तो आप लोग देखते रहो अभी। चैप्टर फोर ये हम लोग अभी पढ़ रहे हैं, हम लोग अभी पढ़ रहे हैं partners and their relation, chapter four मैं बता रहा हूं, आप लोग देखते रहना। अरे यार ये मोबाइल बीच बीच में आ जाता है यार। Chapter five extent of liability, ये भी हम पढ़ने वाले हैं, रुको मैं आपको बताता हूँ। Contribution, financial disclosures, assignment, investigation, और उसके बाद बस ये यहां तक के, यहां तक के सेक्शन नंबर 54 तक, सेक्शन नंबर 54 तक ये है आपका शेड्यूल वन, ठीक है। अब यहां से देखो चैप्टर नंबर टेन में क्या लिखा है, conversion into limited liability partnership. यहां लिखा है कि फर्म में convert, private company, unlisted public company, है ना, और उसके आगे उसके रूल्स चालू हो गए 58, है ना। फिर फॉरेन एलएलपी, कॉम्प्रोमाइज अरेंजमेंट्स, ये सारी बातें यहाँ पे चालू हो गई। फिर क्या है, वाइंडिंग अप, मिसलेनियस, ये सारी चीजें यहाँ पे शुरू हो गई, ठीक है। ये यहां से फर्स्ट शेड्यूल आपका शुरू हुआ है, ये देखो first schedule, provisions regarding matters relating to mutual rights and duties of partners and limited liability partnership and its partners applicable in the absence of any agreement thereto. और ये यहां से जो आप पढ़ना शुरू कर रहे हो ना, ये सारा का सारा आपके राइट्स एंड लायबिलिटीज के अंदर आएगा। ये जो सेकंड शेड्यूल है ये कन्वर्जन का है, ये आपको अभी फॉलो करने की जरूरत नहीं, इसके नीचे थर्ड शेड्यूल आएगा, फोर्थ शेड्यूल आएगा, ये आपको, ये कन्वर्जन के काम का है, फोर्थ शेड्यूल ये कन्वर्जन के काम का है। केवल ये जो फर्स्ट शेड्यूल दिया और जो मैंने आपको लिस्ट ऑफ सेक्शंस बताया है, जो फर्स्ट शेड्यूल आपको दिया था और लिस्ट ऑफ सेक्शंस जो बताया है, This will be applicable to each and every partner if there is no agreement as such with respect to their rights and duties. ये देखो सारे दिख रहा है, ये सारे रूल्स एंड रेगुलेशन, सारे रूल्स एंड रेगुलेशन आपको फॉलो करना। अंडरस्टूड? तो अगर आप टेक्निकली जाएंगे, टेक्निकली जाएंगे तो मैं आपको पहले आपको बताता हूं आपको एग्जाम में कैसे लिखना है। Who will decide the rights and liabilities and duties of the LLP? सबसे पहले आप लिखेंगे कि भाई एलएलपी एग्रीमेंट में लिखा रहेगा सब कुछ, एलएलपी एग्रीमेंट में लिखा रहेगा सब कुछ, करेक्ट? सर what if मेरे एलएलपी एग्रीमेंट साइलेंट है, मैं क्या करूं? कोई बात नहीं बेटा, डरो मत, आपको अब मैं मौका दे रहा हूं फर्स्ट शेड्यूल में जाने का। फर्स्ट शेड्यूल में आप जाओ और आपको जो सारे सेक्शंस यहाँ पे नजर आ रहे हैं, मैंने आपको सेक्शन नंबर्स भी बताए जिसमें राइट्स एंड लायबिलिटीज स्पेसिफिकली आ रही है, वो सारे के सारे सेक्शंस आपके ऊपर अप्लाई हो जाएंगे। आपको ना इधर देखना है ना उधर देखना है, आपको सिंपली वो सेक्शंस को उठाना है और फॉलो करना शुरू कर देना है। बेटा खुशी, because law ने आपको परमिशन दी है, क्या आप लॉ से ऊपर जा सकते हो? नहीं, इसलिए वहां लॉ के ऊपर आप जाओगे। बाकी हर जगह पे वो सेपरेट लीगल एंटिटी लगेगा, लेकिन अगर आप पुराने एग्रीमेंट को कंटिन्यू करना चाहते हैं तो लॉ ने कहा कि ठीक है कर लो, हमको कोई प्रॉब्लम नहीं है, as long as every partner is satisfied with the same. Thank you very much Jayant, I am very happy that आप लोगों ने राइटिंग प्रैक्टिस देखा और उससे आपको अच्छा लगा, फायदा हुआ। इससे बड़ी बात मेरे लिए और कुछ नहीं हो सकती। Thank you very much, thank you, God bless you. Okay sir, समझ में आ गया। अब चलते हैं आगे। Cessation of partnership interest. A person may cease to be a partner of an LLP in accordance with the agreement with the other partner or in the absence of the agreement with other partner as to, uh, cessation of being a partner by giving a notice in writing of not less than 30 days to the other partner of his intention to resign as a partner. ये एक लाइन दस जरा पढ़ना, जरा देखना चाहता हूं इस क्लास में कितने टैलेंटेड लोग हैं। तेजस्वी भाई आप समझ ही नहीं पाए, एग्रीमेंट है लेकिन एग्रीमेंट में राइट्स एंड ड्यूटीज नहीं है, राइट्स एंड ड्यूटीज आपने नहीं लिखी है, साइलेंट है आपका एग्रीमेंट। राइट्स एंड ड्यूटीज के बारे में बोलता है कि right and duties will be as per law, then what will happen, तो यू विल फॉलो लॉ. अगर आपके एग्रीमेंट में राइट्स एंड ड्यूटीज नहीं लिखी है तो यू विल फॉलो लॉ. उद्दीपन बोल रहा है सर पार्टनरशिप और एलएलपी के केस में एग्रीमेंट विल प्रिवेल और लॉ विल प्रिवेल. अब आप मेरे को बताओ यहाँ पे क्लियरली क्या लिखा है, यहाँ पे देखो क्या लिखा है, save as otherwise provided by the act. बोला कि एक्ट में अगर कुछ कॉन्ट्ररी लिखा है तो एक्ट को फॉलो करो, लेकिन अगर एक्ट में कुछ कॉन्ट्ररी नहीं लिखा है तो आपके म्यूचुअल राइट्स और ड्यूटीज आप अपने एलएलपी एग्रीमेंट, अपना खुद का एग्रीमेंट बनाओ और उसको फॉलो करो। यानी कि इन शॉर्ट लॉ बोल रहा है कि भाई हमने आपको गाइडिंग प्रिंसिपल्स दिए, उसके अंदर बैठ के आपको जो राइट्स एंड लायबिलिटीज बनाना है बनाओ, ध्यान रखना कि लॉ तोड़ ना दो, राइट्स एंड लाइबिलिटीज ड्यूटीज बनाते वक्त लॉ तोड़ो मत। और अगर आपको बनाने में आलस आ रहा है तो पूरा हम पे छोड़ दो, हम जैसा बताते हैं वैसे अपने राइट्स एंड ड्यूटीज आप रख लो। लॉ ने आपको चांस दिया है। So any agreement can not override law, ठीक है। वेरी गुड, ऋषभ को समझ में आया है शायद। वेरी गुड, ट्राई करो यार, ट्राई तो करो, बड़ा अमेजिंग पॉइंट है ये, बहुत शांति से पढ़ो आपको समझ में आएगा। क्या बोल रहा है, a person may cease to be a partner of the LLP. एक पर्सन एलएलपी का पार्टनर नहीं रहेगा in accordance with the agreement with the other partners. हो सकता है उसने एग्रीमेंट कर दिया हो कि I don't want to be a partner of the LLP anymore, और अदर पार्टनर्स से बात करके वो अपना नाम एलएलपी एग्रीमेंट से हटा रहा है। It is perfectly allowed. पहला स्टेप क्या बोला, in accordance with agreement with other partners. पहला स्टेप क्या है, एग्रीमेंट विद अदर पार्टनर्स। यहां जरा ध्यान से देना, ये एग्जाम में आता है और ये बहुत डिफिकल्ट है समझने के लिए। और in the absence of agreement with the other partners as to cessation of being a partner by giving a notice in writing of not less than 30 days to the other partners of his intention to resign. Sir, what if there is no agreement of the partners with respect to resignation of any partner? तो अगर आपको दूसरे पार्टनर्स नॉर्मली नहीं जाने दे रहे तो गिव नोटिस ऑफ 30 डेज। समझे क्या? ये मैं आपको क्या पढ़ा रहा हूं, हाउ टू लीव एलएलपी। अगर आपको एलएलपी छोड़कर जाना है, आपके पास दो ऑप्शन है। एक तो आप बाकी पार्टनर से परमिशन ले लो, उनको बोलो कि भाई मैं छोड़ के जाना चाहता हूं, एंड वो लोग अगर आपको जाने देते तो बहुत अच्छा। लेकिन अगर वो लोग आपको जाने नहीं देते, there is no agreement as to cessation of partner और आपको बाहर जाने नहीं मिल रहा है, आपके पास दूसरा ऑप्शन है, सीधे सीधे थर्टी डेज का नोटिस दो, उनको बोलो आपके पास थर्टी डेज का टाइम है, उसके बाद I will not be a partner of this LLP. What happens after those 30 days will be your sole problem. I will step out of the partnership. समझ में आया मैं क्या कह रहा हूं? यस, सीजेशन मतलब लीव करना।
करेक्ट। आर्ची बोल रहे सर व्हाट इफ एग्रीमेंट में नहीं, अच्छा आपने बताया एग्रीमेंट में पार्टनर कब रिटायर है लिखा है तो वो रिटायर रहेगा या तो यस आर्ची परफेक्ट। आर्ची बोल रहे सर अगर एग्रीमेंट में लिखा है, सपोज एग्रीमेंट में लिखा है कि जैसे ही आप 60 इयर्स के हो जाओगे आप ऑटोमेटिकली रिटायर हो जाओगे, तो अगर ऐसा लिखा है और आपका एज 60 इयर्स हो गया तो congratulations, you are not a partner of LLP anymore, you have you have fulfilled the agreement ना। एग्रीमेंट लिखा है ना कि अगर आप 60 साल के हो जाते हो तो आप ऑटोमेटिक रिटायर हो जाओगे, रिटायर्ड। लेकिन अगर एग्रीमेंट में ऐसा आपका सेसेशन के बारे में कुछ नहीं लिखा है और आपके बाकी मेंबर्स भी आपको जाने नहीं दे रहे हैं या छोड़ नहीं रहे या एग्री नहीं कर रहे, कोई बात नहीं, 30 डेज का नोटिस पीरियड सर्व करके आप जब चाहे एलएलपी छोड़कर जा सकते हैं। No one can stop you from leaving an LLP. Basically मैं ये समझाना चाहता हूं, सीजेशन का मतलब होता है लीव करना। समझ में आया method of leaving a firm? Okay. A person shall cease to be a partner of the LLP on his death or dissolution of the LLP, or if he is declared unsound mind by the competent court, or if he has applied to be adjudged as insolvent or declared as an insolvent. So एक और एग्जाम्पल मैं आपको बताता हूं, ठीक है। तस्मिया, खुशी, आर्ची और सैम, ये चार लोगों ने मिलके एक एलएलपी बनाया, correct. Now what happens is, Sam को लगता है कि वो पागल हो रहा है, लिटरली सैम को लगता है वो पागल हो रहा है। तो एक दिन सैम जाता है किसके पास? तस्मिया के पास, खुशी के पास और आर्ची के पास। कहता है यार सुनो ना, ऐसे अजीब अजीब कर रहा था, सुनो ना यार मुझे क्या लगता है ना, मैं क्या बोल रहा हूँ, सुनो ना, हेलो, अरे ऐसे पागल चाले कर रहा था ओ उस वो यार मेरे को लगता है ना मैं पागल हूँ। सोचो खुद बोल रहा है वो, मुझे लगता है मैं पागल हूँ। मुझे बताइए, will you consider him as a partner of LLP? सिर्फ यस और नो में जवाब दो। Will you consider him as a partner of your LLP henceforth? Yes और नो में जवाब दो।
सारे लोगों से जवाब चाहता हूं मैं, सारे लोगों से जवाब चाहता हूं, प्लीज थोड़ा सपोर्ट करो सारे लोग। एक एक स्टूडेंट जब तक जवाब नहीं देगा मैं आगे नहीं जाऊंगा। क्या तस्मिया, खुशी और आर्ची, जब सैम आगे से आके खुद बोल रहा है मैं पागल हूं, क्या आप उसको पार्टनर मानोगे, यस या नो? अब तैयार हो जाओ टाइड की मार झेलने के लिए। The correct answer is yes, he is a partner. Only 2 और 3 स्टूडेंट्स could answer this correctly. चौंक गए? अरे आपको लगता है आप पागल है, आपको लगता है आप पागल है is not enough. यहां लिखा है you have to be declared by a competent court. यानी जब सैम बोलता है ना कि मैं पागल हूं, तो यहां पर तस्मिया, खुशी और आर्ची या सैम कोर्ट के पास जाएंगे, कोर्ट को बोलेंगे कि हमारा, हमें लगता है सैम पागल है, आप चेक करवाओ। कोर्ट इसके ऊपर चेकिंग करेगा और जब कोर्ट डिक्लेयर करेगा ना yes Sam is of unsound mind, इस मोमेंट पे he will cease to be a part. चौंक गए? कैसी लगी सफेदी की चमकार? कैसी लगी सफेदी की चमकार बिड़ू? कितने लोगों ने गलत आंसर दिया था? Thank you तो नहीं आए मुझे इतने बड़े यार तुम लोग, मतलब सच में यार thank you भी नहीं बोलते हो यार, एक तो गलत आंसर दोगे। खुशी बोल रही है सर सैम ऐसा बोल के खुद का नुकसान क्यों करेगा? क्योंकि सैम पागल है। अब उसको, अब पागल लोगों से आप रैशनल चीजें एक्सपेक्ट क्यों कर रहे हो? <laughs> आरटीपी बैच 21 अक्टूबर से शुरू होने वाला है, प्लस पे, उससे पहले प्लस ले लो। चलो कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, होता है। चलो अब, अब एक और सिचुएशन। अभी सैम आया एक दिन और सैम ने तस्मिया और कौन था वहां पर, खुशी और आर्ची। सैम ने तस्मिया, खुशी और आर्ची के पास आया और कहा कि यार मुझे लगता है कि I am insolvent.
तो तस्मिया, खुशी और आर्ची बोलते हैं यार एक बार हम गलती कर चुके हैं भाई, ना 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 ना, एक बार हम गलती कर चुके हैं, बस हम सब लोगों ने पूरी क्लास ने मिलकर गलती की है भाई, तुझे क्या लगता है मुझे इससे कोई लेना देना नहीं है, जब कोर्ट से लिखवा के ला। सैम कहता है ठीक है। तो सैम जाता है कोर्ट में और कोर्ट में वो अप्लाई कर देता है फॉर इंसॉल्वेंसी, अप्लाई करता है इंसॉल्वेंसी के लिए, ठीक है। अब कोर्ट का फैसला अभी तक आना बाकी है, order pending, order is pending. क्या सैम को आप मेंबर मानेंगे, यस या नो? क्या आप सैम को मेंबर मानेंगे? सिर्फ राइट राइट यस और नो, दैट्स इट। <laughs> तुम लोग ये कमेंट इतने फनी रहते ना, तुम लोग सही में यार ध्यान देते भी क्लास में समझ ही नहीं पड़ता। Will Sam be treated as a member partner of the LLP? मैं बता दूं अभी तक कोर्ट से सैम को इंसॉल्वेंट डिक्लेयर नहीं किया गया है। अभी तक कोर्ट ने सैम को इंसॉल्वेंट डिक्लेयर नहीं किया है। Will you consider him as a member और नॉट? आइए, आपका इंतजार था, सफेदी की चमकार के लिए तैयार हो जाइए। व्हाइट हो तो टाइट हो बिड़ू। आंसर here is no. मैं नहीं खेल रहा, मैं जा रहा हूं, है ना, ऐसा आपके मन से आ रहा होगा यार ये सर बहुत बड़े यार परेशान कर देते, मैं नहीं खेल रहा, आज से कभी इनका क्लास नहीं देखूंगा, हमेशा उल्टे सीधे सवाल पूछते रहते हैं, इतने मेहनत से मैं जवाब देता हूं, हमेशा सवाल जवाब गलत निकल जाता है, यार क्या चल रहा है। अरे पढ़ो ना यहाँ क्या लिखा है। If he has applied to be adjudicated as insolvent or declared as insolvent, अगर आपने अप्लाई भी कर दिया ना, apply, the moment you apply to be adjudicated as insolvent, you cease to be a member of the firm LLP. कितने लोग पैसे, चलो थैंक्स लिखो, लाओ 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 लाओ, ना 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 बेटा, जितनी गलतियां यहाँ कर रहे हो ना उतनी गलतियां एग्जाम में कम करोगे, तो प्लीज डोंट गेट डिसहार्टेंड। मेरा तो आदत है टाइट करने का।
गजब गजब फंसे है भाई लोग। अब पढ़ो, ठीक है। On death और dissolution of LLP, when, when he is declared to be of unsound mind by competent court, or if he has applied to be adjudged as an insolvent or declared as an insolvent. Now, where a person has ceased to be a partner of an LLP, herein after referred to as former partner, ex-partner ho gaya na, if he ceased to be a partner of an LLP, the ex-partner, yani ki the former partner, is to be regarded as still being a partner of the LLP unless, अब जरा important ध्यान देना, the person has noticed that the has noticed that the former partner has ceased to be a partner, or notice that the former partner has ceased to be a partner of the LLP has been delivered to the registrar. Now let's uh, understand this. Say for example, Sam has applied to be adjudicated. He has applied to be adjudicated as insolvent. Now what will happen in this case? The moment Sam applies for insolvency, he will cease to be a partner of the LLP. Cease to be a partner of LLP. Correct? ये बात किसको पता होगी? खुद सैम को, या हो सकता है सैम के Partners को। Now what happens is Mr. X, Y, Z, A, B, C, D, they are all suppliers, suppliers of their, uh, they supply product to your LLP. How will these guys come to know that Sam has applied for insolvency and that he is not a partner of the firm anymore? ये लोग कोई भगवान तो नहीं है। आप अगर इनको नहीं बताओगे तो इनको कैसे पता चलेगा, right? So for example Sam has applied as an insolvent और फिर भी वो ऑफिस में आ रहा है और मिस्टर सी ने उसके साथ कोई ट्रांजैक्शन कर लिया, Sam will still be held liable. He will still be held liable for the transaction. Sir लेकिन वो तो he cease to be a partner, वो पार्टनर नहीं है, वो पार्टनर नहीं तो आप उसको लायबल क्यों कर रहे हो? अरे बेटा मिस्टर सी को क्या सपना गिरेगा that Sam has left the partnership? नहीं ना, मिस्टर सी को सपना तो नहीं गिरेगा। तो फिर मिस्टर सी को कैसे पता चलेगा कि सैम अभी पार्टनर है या नहीं है? So Sam will still be held as a partner even after retirement, even after cessation of the partnership, Sam will still be called as a partner until and unless two conditions, one of the two conditions is satisfied. Now say for example, Mr. Z is a friend of Sam. Okay, now Mister Z sell some goods to the LLP. मुझे बताइए क्या इस ट्रांजैक्शन के लिए Sam will be liable और नॉट? सोच के बताना। Z is a close friend of Sam. He knows about the retirement of Sam from the partnership LLP, and even though he knows about that Sam is not a partner in the LLP anymore, he still does transaction with LLP. Can he hold Sam liable for this transaction? हाँ चेतन, partner by holding out जैसा होगा। He will not be liable. Not liable. Why? Because Z had already known about the insolvency proceeding pending on in, in the case of Sam, and hence क्योंकि Z को ऑलरेडी पता है कि Sam insolvency के लिए अप्लाई कर रहा है, he should have known that Sam is not a partner anymore and still he entered into contract. In this case, Sam will not be liable for this transaction. या say for example, Sam ने रजिस्ट्रार ऑफ कंपनी को एक नोटिस दे डाला, ROC aunty, I am insolvent and I have applied to be insolvent. जैसे ही आरओसी आंटी को ये नोटिस पता चल गया, आप अज्यूम कर लेना कि ये पूरी पब्लिक को पता चल गया। This is as good as public notice. माने anyone and everyone dealing with the LLP will be presumed to have knowledge about this notice. और ये डेट ऑफ नोटिस के बाद के सभी ट्रांजैक्शंस के लिए Sam will not be liable. एक बार ये नोटिस दे दी, उसके बाद के किसी भी ट्रांजैक्शन के लिए Sam will not be liable, because now he has, उसने जग जाहिर कर दिया है कि मैं इंसॉल्वेंसी के लिए अप्लाई कर चुका हूं, hence I am not a partner of this LLP anymore. इसके आगे अगर आप कोई ट्रांजैक्शन एलएलपी से कर रहे हो, वो आपकी, आप जानो और एलएलपी जाने, मेरा उससे कोई लेना देना नहीं रहेगा। आपने ये पब्लिक नोटिस दे दी, आपने एलएलपी पूरे रजिस्ट्रार को बता दिया, रजिस्ट्रार ने तो अभी तक पूरा ऑटो घुमा दिया होगा पूरे दुनिया में, सब जगह पे ऐसे ना, गली गली में शोर है सैम भाई चोर है, गली गली में शोर है सैम भाई चोर, ये हो गया होगा अभी तक। Now you won't be liable for any transactions done henceforth. तो सिर्फ दो केसेस में आप बच सकते हो मिस्टर सैम, सिर्फ दो केसेस में आप बच सकते हो। एक तो आप ऐसा आदमी आपसे ट्रांजैक्शन कर रहा है एलएलपी से जिसको आपके सिचुएशन के बारे में ऑलरेडी पता है, या आपने रजिस्ट्रार को एक जग जाहिर कर दिया कि मैं इंसॉल्वेंट हो चुका हूं या मैंने अप्लाई किया हुआ है। ये दो ही केसेस में आपकी लायबिलिटी खत्म होगी, अदरवाइज आपकी लायबिलिटी चलती रहेगी, चलती रहेगी, चलती रहेगी जब तक आप पब्लिक नोटिस नहीं दे देते। यस बेटा वंदना, टीपा में भी मैंने यही बताया, मैंने कहा ना पार्टनरशिप और एल कंपनी दोनों के लॉज इसमें एप्लीकेबल है।
बेटा कंस्ट्रक्टिव नोटिस का डॉक्ट्रिन यहां पे अप्लाई नहीं होता। Any problem till here? Any problem till here? Anyone has any problem, any questions? ये तीनों पॉइंट पढ़ने के बाद आपके दिमाग में कुछ सवाल आए? Anyone? Any doubt? No? Very good. So now guys, I am not going to uh, teach you point number 4, 5, 6 today because it's gonna take some time. So let's do one thing. I will continue this 4, 5, 6 wale points tomorrow. And this is a actually a very great concept. ये जो partners उनके relation है, ये बहुत अच्छा concept है और बहुत सारी चीजें हमको इसमें पढ़नी है। तो आप प्लीज कल का लेक्चर मिस मत करिए, because कल बहुत इंपॉर्टेंट बातें होने वाली है। कल बहुत इंपॉर्टेंट बातें होने वाली है। ये जो पॉइंट नंबर 4, 5 और 6 है, ये बहुत जबरदस्त पॉइंट है। और बाद में मैं आपको पॉइंट नंबर 1, 2, 3, 4, 5, 6 ये सारे कंसोलिडेट करके भी बताऊंगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। मैंने आज रिवीजन करा लिया, तो कल मैं डायरेक्टली ये पार्टनर एंड their relation वाले फाइल से शुरू करूंगा, इस पेज से शुरू करूंगा। लॉ कहता है that partnership के जो राइट्स एंड ड्यूटीज है, अगर आप save as otherwise provided in this act, अगर एक्ट में कुछ और बोला है जहां पर भी, तो आप उसको फॉलो करो, अदरवाइज आपके राइट्स और ड्यूटीज आप खुद डिसाइड करो। ठीक है, एक काम करो, एलएलपी बनते ही 30 दिन के अंदर ई फॉर्म नंबर 3 में अपना पार्टनरशिप एलएलपी डीड अपना मेरे को बता दो, आरओसी को बता दो। और हाँ, एक और बात सुनो, अगर आप अपने पुराने एग्रीमेंट को ही एलएलपी बनने के बाद एलएलपी में कंटिन्यू करना चाहते हैं तो भी मुझे कोई तकलीफ नहीं है, बस आप उसको रेटिफाई करा लो after incorporation of LLP by all the partners. अगर सारे पार्टनर्स को तकलीफ नहीं है तो मुझे भी कोई तकलीफ नहीं, आप सेम ओल्ड एग्रीमेंट को ही कैरी फॉरवर्ड कर लो। एक और बात सुनो, अगर आपका एग्रीमेंट साइलेंट है या अगर आपके एग्रीमेंट में राइट्स और ड्यूटीज की बात नहीं की गई है तो डरो मत, मैंने पूरा शेड्यूल 1 बना के रखा है जिसमें rights and duties of partners लिखे हैं, आप उसको फॉलो कर लो। अच्छा, एक और बात सुनो, अगर मैं आपको बता दूं, अगर आप पार्टनरशिप छोड़ के जाना चाहते हो तो दो तरह से आप जा सकते हो। एक इन अकॉर्डेंस विद एग्रीमेंट, यानी एग्रीमेंट में अगर लिखा है कि आपने ये किया तो आप चले जाओगे, या आपने वो किया तो आप चले जाओगे, आपकी उम्र इतनी होगी तो आप चले जाओगे, बाकी पार्टनर्स ने आपको जाने दिया तो आप चले जाओगे। तो अगर एग्रीमेंट में लिखा है और उस तरह से आप जाना चाहते हो तो चले जाओ, लेकिन अगर एग्रीमेंट में ऐसा कुछ लिखा नहीं है तो आप 30 डेज नोटिस देके कभी भी एलएलपी छोड़ के जा सकते हो। आपको बस एलएलपी से जाते वक्त 30 डेज का नोटिस देना होगा, यानी आप 1 जनवरी को नोटिस दोगे तो 30 जनवरी को आप एलएलपी से बाहर, आपको आपका और एलएलपी का फिर कोई रिलेशन नहीं रहेगा, subject to public notice, subject to point number 3। Point number 3 बताया ना, पब्लिक नोटिस दे देना भाई, पब्लिक नोटिस दिए बिना मत चले जाना। दूसरी बात, एक और बात सुन लो, अगर आप नहीं जाना चाहते फिर भी हम आपको निकाल सकते हैं अगर आप पॉइंट नंबर टू में फंस जाते हो। मतलब, मतलब अगर आपकी डेथ हो जाती है या एलएलपी ही डिसॉल्व हो जाती है, ठीक है, या ऐसा हो सकता है कि you are declared as unsound mind by the competent court, या हो सकता है that you have applied to be adjudicated as insolvent और you have been already declared as an insolvent by a competent court. इन तीनों केसेस में भी आपका पार्टनरशिप का और आपका रिलेशन सीज हो जाएगा, मतलब एंड हो जाएगा, खत्म हो जाएगा। लेकिन एक बात हमेशा हमेशा के लिए याद रखना, जस्ट because आपका और एलएलपी का रिलेशन एंड हो गया, इसका मतलब आपकी लायबिलिटी भी एंड हो गई है, ये गलत है। In spite of cessation of relationship between the partners and the LLP, you will still be liable unless, unless the person has a notice that the former partner has ceased to be a partner, or notice that the former partner has ceased to be a partner has been delivered to the registrar. एक तो जो ट्रांजैक्शन हो रहा है उस पार्टी को, ट्रांजैक्टिंग पार्टी को ऑलरेडी पता है कि आप छोड़कर चले गए हो, या आपने आरओसी को पब्लिक नोटिस दे दी है कि भाई साहब आरओसी भाई, आरओसी आंटी, मैं इस फॉर्म को छोड़कर जा रहा हूं। अगर ये दोनों केस में से कोई भी एक केस में आप आ जाते हो, then your liability is zero after the cessation of partnership. उसके पहले के लिए you will be liable. After cessation of partnership अगर ये दोनों में से एक भी पॉइंट में आप फंस जाते हो तो your liability will be zero. लेकिन अगर आपने नोटिस नहीं दिया आरओसी को, या जो ट्रांजैक्शन हो रहा है वो पार्टी को आपके जाने के बाद नहीं पता है, तो in spite of not being a partner of the LLP you will still be liable to for those transaction. इतनी चीजें मैंने आज आपको पढ़ाई, क्या ये सारी चीजें आपके दिमाग में घुसी है एकदम अच्छे से बता देना। मैं इतने प्यार से पढ़ा रहा हूं ताकि आप जब एलएलपी छोड़ के जब आप टीपा पढ़ोगे रिकॉर्डेड, उसमें ये सारी चीजें आपको अब क्लिक होने लगेगी, ठीक है। चलिए, I hope there is no further doubt, and even if there are some doubts, या आप एक बार रीडिंग करोगे उसके बाद अगर आपको कोई डाउट्स आएंगे तो don't worry, tomorrow I am going to continue this topic. अगर आप लोगों ने अभी तक लाइव क्लास नहीं लिया तो ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ अक्टूबर से चालू होने वाली RTP, MTP, PY, PYQ batch के लिए प्लीज आप इसे ले लीजिए। आपको बता दूं, live classes, weekly test, structure course, unlimited access आपको मिलेगा, personalise guidance, study planner, study material, expert guidelines और टेस्ट एनालिसिस के लिए आप आइकॉनिक भी ले सकते हैं। आपको डाउनलोड करना है free app Unacademy learning app, उसमें सेलेक्ट करना है प्लस, उसके अंदर आपको 3, 6, 12, 24 मंथ के ऑप्शन है। यहाँ पे CA Adarsh will give you maximum possible discount. Uh, 6, 12, 24 month के ऑप्शन आइकॉनिक में अवेलेबल है, यहाँ पर भी CA Adarsh is going to give you maximum possible discount. Iconic और प्लस सब्सक्रिप्शन के कॉम्बोज भी available, link is in the description of this video. ये, ये जो सारे ऑफर्स है इसको चेकआउट करिए। Follow me, link is there in the description of the video. Don't forget to like, comment, share and subscribe. Also एक इंपॉर्टेंट बात मैं आपको बता दूं, कॉम्बैट में पार्टिसिपेट करिए बेटा। कॉम्बैट एक बहुत जबरदस्त चीज है, कॉम्बैट में भी पार्टिसिपेट करिए, उसमें आपको बहुत सारे प्राइजेस आप जीत सकते हैं। सो कॉम्बैट में भी जरूर पार्टिसिपेट करिए। Okay, so thank you very much, God bless you. Combat होता है संडे, एवरी संडे 12 PM, जरूर उसको पार्टिसिपेट करिए। Thank you very much, God bless you, lots of love, take care, I will see you in the next one, bye bye. Yes, reading के बाद बता देना कोई डाउट आ गया तो नो प्रॉब्लम, ठीक है। Thank you very much.